Five, four, three, two, one.
Hello everyone, last day for MBA CET live from JBIMS hostel. तो अभी क्या टिप्स एंड ट्रिक्स है जो आपको हेल्प कर सकती है इस एक दिन में और एग्जाम के दिन पे क्या हेल्प कर सकती है? तो ये कुछ एक लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है और कुछ स्ट्रेटेजी है। तो आप अगर इसको फॉलो करोगे तो कुछ ना कुछ तो फायदा जरूर होगा, नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो मैं ये शेयर कर दूंगा, बट, uh, पूरे टाइम वर्ड डॉक तो मैं शेयर नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये last minute tips and tricks है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें बात करना है, पहला है Quant. तो जैसे आप एग्जाम हॉल में जा रहे हो वैसे आपका एक पहला काम है कि पूरे के पूरे फॉर्मूलेज है ना नोट डाउन कर कर रख लो। कि एक है ना अपना रफ शीट मिलती है, तो बेसिकली मालूम है क्या, क्या करो, रफ शीट पर पूरे के पूरे जो टेबल्स है, स्क्वायर्स, क्यूब रूट्स, ये सब चीज़ें वो लिखकर जॉट डाउन कर देना और है ना छुपा कर लिखना, एग्जामिनर को दिखना नहीं चाहिए। अगर एग्जामिनर को दिखाना तो पेपर छीन लेगा। Second thing is start revising in your mind कि जो जो चीज़ें तुम्हारे ध्यान में आती है, लाइक, uh, Quants के फॉर्मूले हो गया, कंसेप्ट हो गया, ट्रिक्स, स्ट्रेटजीज, कुछ भी चीज़ जो तुमको रिवाइज करनी है वो रिवाइज करते रहो। सेकेंड LR पर आता हूँ मैं। LR पर एक बात है, जो Puzzles है अपने, तो उनके जो कन्वेंशंस है कि यार अगर ये लेफ्ट में रहा तो मैं कैसे सिंबॉलिकली उसको रिप्रेजेंट करूंगा, अगर ये राइट में रहा तो कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, वो सब चीज़ें आपके ध्यान में रहनी चाहिए because this will help you a lot. दूसरी चीज़ traditional. Traditional को वैसे कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं इतना, जनरली सबका ही अच्छा रहता है, तो जो आपने प्रैक्टिस कर कर रखा होगा उतना ही सफिशिएंट है। तीसरा है क्रिटिकल रीजनिंग। क्रिटिकल रीजनिंग है ना, मैं बोलूँगा एकदम लास्ट के लिए रखो। एग्जाम अगर तुम पेपर दे रहे हो तो मैंने वैसे मॉक स्ट्रेटेजी भी डिस्कस कर कर रखी है आपके साथ, तो जितने भी क्रिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन है सबको लास्ट में रखना बेसिकली, एंड जितने भी बेसिक बेसिक कंसेप्ट है उनको रिवाइज कर कर रख लो, ठीक है। तीसरा है अपना इंग्लिश। यार English is like a tough game for every one of us, और बेसिकली मुझे तो इंग्लिश से काफ़ी ज़्यादा मतलब नहीं कि तकलीफ होती है, कुछ भी बोलो। ये एक दोस्त का लैपटॉप है, इसको थोड़ा साइड में रख देता हूँ, ठीक है। अभी मैं बेड पर बैठा हूँ फिलहाल, अगर कंडीशन बहुत ख़राब है तो इंग्लिश की बात बता रहा हूँ मैं। इंग्लिश में कैसा है, common sense in RC is must, like even if अगर तुमको क्वेश्चन ऐसे ही मार्क करने रहे तो भी Common Sense से ही करना। एंड एक नहीं कि अपना पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी को लेकर चलो, बिकॉज आरसी में जनरली ऐसा रहता है कोई नेगेटिव ओपिनियन नहीं देता, जनरली सब चीज़ें पॉजिटिव वे में। जैसे अगर इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया का इम्प्रूव होगा ऐसे बोल सकते हो, एजुकेशन सेक्टर इम्प्रूव होगा, ऐसी चीज़ें।
वोकैब पार्ट में आप जब भी ट्रैवल कर रहे होगे एग्जाम हॉल तक के, तो यू कैन डू इज कि जो भी वोकैब लिस्ट है वो आप अपने ऊपर ऊपर से रिवाइज कर सकते हो, that will help you a lot. मैंने किया था, मैं जा रहा था, आई गेस मेरे पा, नहीं पापा ही छोड़ रहे थे and my mom was also there with me, तो मैं पीछे के सीट पर बैठकर मस्त अपने वोकैब पूरा रिवाइज कर रहा था। So vocabulary while travelling in your vehicle, ठीक है। और तीसरी चीज़ मैंने रीडिंग, अगर सब कुछ हो गया आपका पढ़ना और कुछ है ही नहीं तो पूरा है ना फिनशॉट्स विनशॉट्स कुछ भी ऐसे ही पढ़ते रहो, लाइक डजेंट मैटर क्या पढ़ रहे हो, बस पढ़ते रहो, because the mind needs to get into the exam mode, ठीक है। एंड लाइक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम है, बट इतना भी ज़्यादा प्रेशर मत लेना, ठीक है। एक प्रेशर के लिए कल वीडियो ला लूंगा, उसकी चिंता मत करो। और एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग तो एकदम चिल लेना है, कोई चिंता वाली बात नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग तो अपन फोड़ कर आएंगे, ठीक है। तो ये सब तो चीज़ें हो गई स्ट्रेटेजी रिलेटेड। अभी जनरल चीज़ें क्या मैं बताना चाहूँगा, सबसे पहले जितने भी इंस्ट्रक्शंस देकर रहेंगे ना वो Admit Card पर, उनको अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। तो उसको अच्छे से देख लो क्या है क्या नहीं चीज़ें। आ, उसके बाद है ना अपनी Water Bottle कैरी कर सकते हो, वैसे मैंने नहीं की थी, वहाँ पर मिली थी मुझे, बट तो भी यार एक ट्रांसपेरेंट Water Bottle लेकर रख लेना, या फिर बिस्लरी बाहर से खरीद कर वो लेकर जाओ, पंद्रह रुपए की आती है यार, हजार रुपए का फॉर्म भरा है सीईटी का, पंद्रह रुपये और एक्स्ट्रा खर्च कर लो, ठीक है, टैक्स वैक्स मान के। आ, तीसरा है Admit Card और उसके जेरोक्स वेरोक्स सब लेकर जाना, या फिर फोटो जो भी लग रहे हो गया, तो जो इंस्ट्रक्शन तुम पढ़ोगे तो उसमें ही आ जाएगी सब चीज़ें कवर। और ये फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट में क्या बोलूँगा, अगर आप एग्जाम हॉल में जा रहे हो तो अपना मूड है ना लाइट रखना, लाइट इन द सेंस कि ऐसा टेंशन मत देना किसी को, और जो नेगेटिव पीपल है ना उनसे थोड़ा दूर रहना कि यार ये थोड़ा सा नहीं क्या भी पेपर टफ आएगा, कुछ भी आता है सीईटी में, ऐसी वैसी चीज़ें अपने दिमाग में नहीं डालनी है। एक तो किसी से बात मत करो एग्जाम हॉल में, और अगर बात कर रहे हो तो ढंग के लड़के से बात करना या फिर लड़की से बात करना, और लड़की के चक्कर में मत पड़ना एग्जाम हॉल में तो भी, कम से कम इतना मैं बता रहा हूँ, बिकॉज कोई ना कोई सुंदर कन्या रहेंगी, और ऐसा मत कि देखते रहो। मेरे एक बार हुआ था एफकैट के पेपर में, एक काफ़ी प्रिटी लड़की आकर बैठी थी और जस्ट मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर थी, तो थोड़ा कंसंट्रेशन लो हो गया था। तो ऐसा मत करना, चलो सीईटी के पेपर में तो ऐसा कोई सीन नहीं हुआ था तो अच्छी बात है, बट ध्यान रखना कि यहाँ वहाँ नजरें ज़्यादा मत घुमाओ। और एक और एक चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा वो है कि जो इन्विजिलेटर है ना उनसे थोड़ा अच्छा संबंध बनाने की कोशिश करो। संबंध इन द सेंस कि यार उनको ग्रीट करो, good morning sir, good morning ma'am, good afternoon sir, वैसे टाइप में, अच्छा मैडम आपका दिन कैसा है, ऐसा वैसा, थोड़ा सा लाइट नहीं क्या, ऐसे उनके नेगेटिव बुक्स में मत आना, बिकॉज इससे क्या होता है थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा एज मिल जाता है और वो एक्स्ट्रा एज काफ़ी हेल्प कर लेता है। हो सकता है आपको रैंक टेन रैंक हंड्रेड से लेकर रैंक फिफ्टी पर लाकर रखते, तो कोई भरोसा नहीं है कोई चीज़ का, और हो सकता है वो कुछ चीज़ें नज़रअंदाज कर दे आपकी, और सप्लीमेंट मांगनी हो तो जल्दी ला कर दीजिए मैडम सप्लीमेंट, तो वो जल्दी आ गई आपके पास, और या फिर आपके आजू बाजू ही घूमेगी, तो उससे क्या होता है थोड़ी सी एज मिल जाती है। और ये जो आखिरी की चीज़ मैंने बताई ना दो तीन, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज़ कंपेयर टू जो मैंने पहले बताया। तो अच्छे से देखो और कुछ प्रॉब्लम रहा तो मुझे बताओ, एंड इनकेस अगर जूम सेशन लेना होगा तो मैं एक ले लूँगा, लाइव ही ले लूँगा, तो यूट्यूब पर तो तुम आ सकते हो, ठीक है। तो आई गेस कल शाम को देखते हैं एक आध लाइव सेशन होता है क्या, या फिर रात को देखेंगे बारह के पास पास, ठीक है। वैसे कमेंट सेक्शन में डालो कब करना है, ओके। चलो, have a nice day, bye.